The one that does not stabilize secondary and tertiary structures of protein is. देखिए, जो प्रोटीन है बेसिकली, मैं हल्का से गाइड देता हूँ। देखिए प्रोटीन क्या है, based on their molecular structure वे दो तरह से आपके डिवाइड होते हैं। जैसे आपके हो गए एक तो फाइब्रस प्रोटीन, ओके, और दूसरा होता है ग्लोबुलर प्रोटीन। और जो ये ग्लोबुलर प्रोटीन है ये फर्दर डिवाइड हो जाते हैं इन चार पार्ट्स में, ठीक है। जैसे प्राइमरी हो गया, सेकेंडरी हो गया, टर्शरी हो गया, क्वाटरनरी हो गया, इस तरह से, ठीक है। तो इसमें ही इन्होंने पूछा है कि जो सेकेंडरी और टर्शरी जो स्ट्रक्चर्स है प्रोटीन के, इनमें से कौन-कौन से मेथड हैं जो स्टेबलाइज करते हैं या कौन सा वो मेथड है जो कि स्टेबलाइज नहीं करता, ठीक है। देखिए जो सेकेंडरी और टर्शरी है, डायरेक्ट एनसीईआरटी से स्टेटमेंट्स उठाए गए। तो देखिए जो बेसिकली मेन फोर्सेस की मैं बात करूं, जो मेन फोर्सेस हैं दैट स्टेबलाइज आपके जो सेकेंडरी एंड टर्शरी को, वो होते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग, दूसरा होता है डाइसल्फेड लिंकेज, डाइसल्फेड लिंकेज मतलब ये वाली S S, hydrogen bonding, disulphide linkage, तीसरा होता है आपका वॉन्डर वॉल फोर्सेस, और चौथा होता है आपका electrostatic force of attraction, electrostatic forces जो होती हैं आपकी अट्रैक्शन, ये इनको स्टेबलाइज करता है। ये चार हैं। अब इसके अकॉर्डिंग इसमें मैच कौन सा नहीं करता, देखिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है, सल्फर सल्फर लिंकेज करता है, वॉन्डर वॉल फोर्स करता है, ये नहीं करता। तो जो आपका बेसिकली इसमें आंसर हो गया वो हो गया ऑप्शन नंबर थ्री।